आज की शो में देखिए श्रिलंका में राश्रपते चुनाओ की कहानी भारत के लिए क्या दाओं पर लगा है बांगलादेश ने जमाते इसलामी से बेन क्यों हटाया और टेलिग्राम के फाउंडर पाविल दुरो के साथ अब क्या हुआ है नमस्कार मेरा नाम उपासना है और आप देखना शुरू कर चुके हैं ललन्टॉक का अंतराश्रे प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारिक्रम दुनियादारी पहले बाद श्रिलंका चुनाओ की श्रिलंका एक द्वीपी देश है हिंद महासागर में बसा है किसी भी देश के साथ जमीनी सीमा नहीं लगती है सबसे करीबी देश भारत है श्रिलंका भारत के दक्षर में है दोनों देशों के बीच सबसे करीबी दूरी महज 54 किलोमेटर की है श्रिलंका की आबादी लगभग 2 करोड 22 लाख है 70 फीजदी लोग बौध धर्म को मानने वाले हैं 12 फीजदी लोग हिंदू धर्म को और 10 फीजदी इसलाम को मानते हैं इसायों की संख्या 7.5 फीजदी के आसपास है श्रिलंका का शेत्रफल लगभग 65,000 वर्ग किलोमेटर है भारत के असम राज्य से भी छोटा कुलंबो श्रिलंका की कारेकारी और नियाईक राजधानी है श्री जयवर्धने पुरा कोटे विधाई राजधानी है संसद यहीं पर है आज श्रिलंका की काहानी क्यों क्योंकि सतंबर 2024 में वहां राश्ट्रफती चुना होने वाला है मई 2022 में ततकालीन राश्ट्रफती कोटबाया राजबक्षा देश छोड़ कर भाग गये थे तब इंडाइरेक्ट इलेक्षन में रणिल विकरम सिंगे को राश्ट्रफती चुना गया था उनका कारेकाल नवंबर 2024 में खत्म हो रहा है इसके लिए 21 सितंबर की तारीख तै होई है कितना एहम है श्रिलंका में राश्ट्रफती चुनाओ वो सरकार के साथ साथ राश्ट्र के भी मुख्या होते हैं राश्ट्रपती के पास और क्या शक्तियां हैं सरशस्त्र सेनाओं की कमान उनके पास होती है वे किसी दूसरे देश के खिलाफ जंग का एलान कर सकते हैं राश्ट्रपती के पास अपातकाल घोशित करने का अधिकार बढ़ भी है कौन बन सकता है श्रीलंगा का राष्ट्रपती मुख्य अरहताय जान लिजिए श्रीलंगा का नागरिक हो उसके पास किसी और देश की नागरिकता नहों उम्र तीस बरस से जादा हो वोट डालने की योगिता पूरा करता हो श्रीलंगा में राष्ट्रपती पद निकालती है इस बार 49 लोगों के आविदन पर मुहर लगाई गई है 2019 के राश्वपते चुनाव में 35 उम्मीदवार थे एक बार नाम तय हो जाए तो तय तारीख पर वोटिंग कराई जाती है जिस कैंडिडेट के खाते में 50% से जादा वोट आते हैं उसे विजेता घोशित क फिर सेक्ट प्रफेरेंस की गिंती की जाती है दरसल राश्वपति चुनाव में वोटर्स के पास को 50 50 से जादा वोट नहीं मिलता तो अगले प्रिफरेंस की गिंती कराई जाती है 2019 के राश्रपती चुनाओ में गोट बाया राजपक्षा को पहले राउन में ही 52.25 फीजदी वोट मिले थे इसलिए दूसरे राउन की काउंटिंग की जरूरत ही नहीं पड़ी अगर किसी कारण से राश्रपती को कारेकाल के बीच में हटना पड़े तो क्या होता है उस स्थिती में संसद सीक्रिट बैलिट के जरिये नए राश्रपती को चुन सकती है इस तरह के चुनाओं में सिर्फ सांसद ही वोट डालते हैं आखरी बार ये विवस्ता जुलाई 2022 में इस्तिमाल की गई थी गोटबाया राजपक्षा के देश शोड़कर भागने के बाद उस चुनाओं में रनिल विक्रम सिंगे को जीप मिली थी जबकि वो अपनी पार्टी के विकलोते सांसद थे ये तो हुआ राश्रपती चुनाओं का प्रोसेस अब इस बार के चुनाओं की बात कर लेते हैं 21 सितंबर को वोटिंग होगी 22 सितंबर को रिजल्ट आ जाएगा आम तोर पर रिजल्ट वाले दिन ही विजेता उमीदवार राश्रपती पद की शपत ले लेता है टॉप फाइफ कैंडिडेट्स के नाम जान लीजिए नमबर एक रनिल विक्रम सिंग है वो मौजूदा राश्रपती है छे बार देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं उनके पार्टी के पास संसद में केवल एक सीट है श्रिलंका में अगला संसदिय चुनाओ अगस्त 2025 से पहले हो जाएगा इसमें 205 सीटों के लिए चुनाओ होगा दूसरा नाम है सजित प्रेमदासा का पूरो राश्रपती रंड सिंगे प्रेमदासा के बेटे हैं समागी जन बाल वेगया सजित सेंटर लिफ्ट अप्रोच रखते हैं श्रिलंका में टैक्स नियमों में बदलाओ के पक्षधर हैं अर्थ व्यवस्ता के मुद्दे पर चुनाओ लड़ रहे हैं तीसरा नाम है अनुरा, कुमार, दिसाना, या केका इनकी पार्टी का नाम है पीपल्स लिबरेशन फ्रंट, पी एलेफ ये वामपंथी पार्टी है, इनकी संसत में महज 3 सीटे हैं फिर भी राश्रपती पत के लिए होने वाले चुनाओ में लोग प्रियनाम बने हुए हैं इनकी सबसे बड़ी वज़य है उनका करॉप्षन विरोधी अपरोच उनका कहना है कि वो सत्ता में आए तो देश से करॉप्षन मिटा देंगे चौथा नाम है नमल राजपक्षा का, राजपक्षा परिवार के वारिस उनके पता महिंदा राजपक्षा और चाचा गोडबाया राजपक्षा दोनों देश के राजपती रह चुके हैं कहा जा रहा है कि रनिल विक्रम सिंगे को जीत से रोकने के लिए उनको चुनाव में उतार गिया है, हलांकि इनके चुनाव जीतने की संभावना बहद कम है और पांचवा नाम है नुवान बोपेज का पीपल्स स्ट्रगल अलाइंस इनकी पार्टी है उनका कहना है कि श्रिलंका सिर्फ आई एमफ के लोन से नहीं चलेगा हमें इसके अलावा भी कोई रास्ता खोजना होगा बोपेज देश में गरीबों के लिए आर्थिक सुधार की नीती लाना चाहते हैं ये चुनाव क्यों खास है? जैसा कि हमने पहले भी बताया ये 2022 के तख्ता पलट के बाद पहला राश्त्रपती चुनाव है 2022 में जबरदस्त विद्रो के बाद गोटबाया राजबक्षा को देश छोड़कर भागना पड़ा था श्रिलंगा के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था कि किसी राश्त्रपती को स्तीफा देकर देश छोड़ना पड़ा था हमने श्रिलंगा के चुनाव को और विस्तार से समझने के लिए Observer Research Foundation यानि ORF में Associate Fellow आदित्य शेवमूर्ती से पूछा इस बार का दाश्त्रपती चुनाव किन-किन मुद्दों पर लड़ा जा रहा है देखे जो यह स्री लंकन elections हो रहे है 21st September को यह अपने पुराने और पिछले वाले जो elections है उससे तोड़ा different है उससे तोड़ा अलग है क्योंकि जो पुराने वाले elections हुए थे ओ दरसल इसे security related matters, terrorism या insurgency इनके उपर जाधा तर बात किये गजाते थे अब यह जो यह आ रहा है नया वाला election आ रहा है यह पहला election ने post अरागा लिया यह जो post economic crisis से post political crisis से जो 2022 से शुरू हुआ था तो अभी जो वाला hangover अभी कतम नहीं हुआ है तो यह जो elections होने वाले तो इसके मेन मुद्धे जाधा तर यह जो अरागाले moment के बारे में थे और जो grievances थे लोगों के जो उनकी कश्ट थे तो उसी के around जा रहे तो अभी पहला issue जो है वो corruption के बार में बात कर दिया जा रहा है अब दूसरा issue है economic recovery, economic policies और तीसरा issue है जो political reforms के बार में बात कर रहा जा रहा है कुछ politicians मानते कि constitutional reforms लाने चाहिए, कुछ बोलते है कि prime minister और parliamentary system लाना चाहिए और कुछ बोलते है कि हम लोग reconciliation नहीं करना चाहते है तमिल्स के साथ और federal elections रखेंगे तो यह जो पूरा जो अभी matters हो रहे है अभी जो debate हो रहा है वो जादातर unpredictable है पर जादातर issues वही pre-political crisis या political crisis के time में जो होता था वही issues को अभी भी discuss और debate किया जा रहा है तो वही अभी जो election में वही मुद्धे importance रखते है श्री लंका के चुनाव से भारत के क्या-क्या हिद जुड़े हुए है इस चुनाव पर भारत की नजर क्यों बनी रहेगी देखे फिर से मैं यह बोलना चाहता हूँ कि जो political crisis और economic crisis के बाद यह जो election हो रहा है पहला वाला election है तो और श्री लंका और इंडिया को यह से भी देखा जाए तो दरसल हमारी जो historical connectivity है geographical connectivity है जो श्री लंका में होगा उसका impact spillover impact हम जो बोलते हों हमेशे इंडिया में दिखता है ठीक है तो अगर जो नया वाला सरकार आएगा तो economic stability नहीं बनेगी political instability बढ़ती जाएगी तो उसके lower impacts इंडिया के लिए तो रहे गाई तो वो पहली पहली बात है अब दूसरी बात है जो हमारी bilateral irritants थे पहले से जो चलते आ रहे जो fisherman dispute है या 13th amendment को लेके जो श्री लंकान तमेंड्स को जो 13th amendment federalism और जो extra powers देने की बात हो रही है या वो मुद्दे पे या चाइना factor पे तो ये सब तीनों मिलाके भी वो जो इंडिया का जो stakes है ना वो बढ़ता ही जा रहा है तो इस election में ज़ादा तर ये debate है कि इस election से आगे हम कैसे बढ़ पाएंगे और इस bilateral irritants को कैसे solve कर पाएंगे और सबसे important मुद्दा ये है कि जब श्री लंका को economic crisis पे जो शुरुआत पे जब श्री लंका economic crisis में था इंडिया ने ओर और और 4.5 बिलियन डॉलर का assistance दिया था तो जड़तर वो assistance अब private investments बन चुके है, grants हो चुके है, loans हो चुके है, तो इंडियन प्रोजेक्स जो है, स्री लंका के पूरे जो territories है, वहाँ पे फैले गए है, पूरे जो provinces है तो एक important question ये भी बनता है कि अगला जो सरकार आएगा, क्या ये policies continue करेंगे, या क्या investment projects को implement करेंगे, ये भी एक एहम मुद्दा है इस चुनाव में विक्रम सिंगे सबसे ही प्रबल दावेदार बताय जा रहे है, ये भी कहा जा रहा है कि ये चुनाव उनकी आर्तिक नीतियों का जन्मत संग्रा है, विक्रम सिंगे को किस से और चुनावते मिल रही है, और भारत के लिए किस के साथ काम करना जादा मुफी पहले जो Shri Lankan elections होते थे उसमें दरसल दो मेन contestants थे अब यह जो election है इसमें चार contestants है एक तो रनिल विक्रम सिंग है खुद है फिर उनके बाद सजीद प्रेमदासा है फिर अनुरा दिसन आएक है जो left wing lead कर रहे है और चोती एंगल में से हमारा जो पुराने राश्रपती थे श्री लंका के राजपक्सा उनके उनका बेटा जो है अभी वो कंटेस्ट कर रहा है नमल राजपक्सा तो यह जो election है इसको four way battle माना जा रहा है तो अभी हमको कुछ clarity है ने कि कौन सा पार्टी जीत सकता है और कौन सा पार्टी जीत सकता है और कौन सा candidate जीत सकता है हाँ इसी जो uncertainty जो बनी हुई है इस elections को लेके इसलिए इंडिया ने भी अपना जो strategy outlook देखा है अपना elections में उसने भी कुछ diversified outreach लिया है जैसे कि हमने देखा कि अनुरा दिसन आयके जो left wing से belong करते है उनका जो anti-India propaganda था उनका parties का अब वो पुराण melodown हो चुक है इंपक्ट अनुरा दिसन आयके भी आये थे इंडिया कुछ मैने पहले यहाँ पे के invitation को लेके और नमल राजपक्सा तो आते रहते है राजिल विक्रम सिंगे भी आयते है इंडिया और अभी बात बन रहे कि सजीद प्रेमदाता भी शायद इंडिया आ सकते है तो यह वाली जो इंडिया ने जो आगे क्या बन सकता है अब इंडिया के लिए यही अच्छा होगा कि जो भी आएगा तो उनके साथ एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप बनाए और अपना जो बाइलाटरली रिटेंट से उनको सौल करे और अपना जो इंवेश्मेंट प्रोजेक्स है तो उनको फर्दर करें तो यह दरसल की बात है कि इंडिया अभी किसी को फेवरबली नहीं देख रहा है इस टेकिंग अ नीट्रल अप्रोच श्रिलंका में भारत के लिए एक चुनावती चीन भी है उसने श्रिलंका में बड़ा निवेश क तो उनके टाइम पर बहुत मजबूत रिलेशन्शिप थे पर यह बात मतलब यह यह सवाबूत नहीं करता है कि जो बाकी जो दूसरे लीडर से उनका और चैना का रिलेशन्शिप है नहीं चैना और श्री लंका का रिलेशन्शिप अमेशर आया राजपकसा रहे या ना रह उसका जो economic leverage से जैसे आपने बताया कि चाइना ने इतना investment कर चुका है श्री लंका में तो कोई भी सरकार आएगा तो उनके साथ बात करेगा कोई भी सरकार आएगा उनके साथ interact करेगा कोई भी सरकार आएगा उनका जो sensitivity से या security ambition से उनको वो further करते रहेंगे ठीक है तो ये बात ये बात तो जाहिर सी है कि चाइना का जो influence है वो श्री लंका के उपर इतना बढ़ चुका है कि कोई भी president आएगा वो चाइना के साथ बात करेगा वो working relationship बनाएगा ही तो अब चाइना का दूसरी बात क्या है कि जो economic crisis होता है उसमें तो चाइना ने assist नहीं किया पर जब economic recovery process ह हो रहा है तो चाइना का investments बढ़ रहा है इन फैक्ट हमन तोटा में चाइना इस क्या बोलते हैं उसको एक oil refinery बना रहा है जिसमें 4.5 4.5 billion US dollar का investment है तो इससे हम को हम देख सकते कि श्री लंका को भी चैना की जरूरत है और चैना को भी श्री लंका की जरूरत है तो आगे वा हाला की जब रनिल विक्रम सिंगे ने एक साल का जो बैन लगाया था चैनीज spy ships के उपर उसको लेके तोड़े चत्चे हुए थे और चैना तोड़ा dissatisfied था इस decision को लेके कि आपने हमारे spy ships के उपर SAQ restrictions डाल जया और दूसरे ships को क्यों चोड़ रहे है तो अब January में वो restriction कतम हो होने वाला है तो चैना ये भी देखेगा कि आगे जो आएगा वो spy ships को अलो करेगा या आगे जो आएगा उसका economic relations कैसे बना जाया और economic recovery process कैसे बना जाया और finally मैं यह बोलना चाहता हूं कि चैना ने श्री लंका के उपर बहुत invest किया है और चैना ने बहुत loans भी दिया है त तो जब श्री लंका recover होगा तो चैना भी अपना loans जो invest किया है उसको return on investment मिल पाएगा अगर श्री लंका recover ना हो पाए तो चैना के लिए सबसे बड़ा loss होगा more than any other country बीट इंडिया और जपान चैना को सबसे बड़ा loss होगा तो इसलिए चैना भी देख रहा है कि आगे वाल यह था हमारा बड़ी खबर सेग्मेंट अब सुर्खियों की बारी पहले सुर्खी बांगलादेश से हैं अंतरिम सरकार ने जमाते इसलामी बांगलादेश पर लगा बैन हटा लिया है यह बांगलादेश की सबसे बड़ी इसलामी पॉलिटिकल पार्टी है स्थापना मैं 1989 1989 में हुई थी 2013 में सुप्रेम कोट ने पार्टी के चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी उनके खिलाफ सम्विधान के उलंगन का आरूप था फिर एक अगस्त 2024 को शेख हसीना सरकार ने जमात पर पून्द प्रतिबंध लगा दिया इसके चार दिन बाद ही हसीना को देश ह कर भागना पड़ा उनके जाने के बाद अंदरिम सरकार का गठन हुआ मुहम्मद यूनूस लीडर बने 28 अगस्त को सरकार ने जमात पर लगा बैन हटा दिया अब वे चुनाव लड़ने और राजनेती गत्य विद्यों में हिस्सा लेने के लिए स्वतंत रहें जमात इस्ल इस्लाम की कटर धारा का प्रिचार प्रिसार करना था साथ ही साठ विप्द भारति महाध्वीब में इसस्ups बनना चाहते थे लेकिन 1947 में भारत का विभाजन हो गया भारत के पूरब में पकिस्छिम में पांडों में तो जमाद का असर समय के सांद कम हो गया मगर East और पाक पाकिस्तान की फौज की मदद की मगर उनको इसका फायदा नहीं हुआ दसंबर 1971 में बांगलादेश अलग मुल्क बन गया इसके बाद पाकिस्तान में आवामी लीक की सरकार बने शेख मुझीबुर रह्मान राष्ट्रपती बने उन्होंने धार्मिक संगर्ठनों को राजनी चलाने और सजा दिलाने की विवस्ता थी बगर जब तक किसी को सजा मिल पाती उससे पहले शेख मुझीब का कतल हो गया 15 अगस्त 1975 को सेना के धड़े ने उनकी और उनके परिवार के कई सदस्यों की हत्या कर दी इसके बाद सैन्यशाशन तख्त पलट और खून खराबे का लंबा दोर चला 1977 में जनरल जियाओर रह्मान बांगलादेश के राश्ट्रपती बने उन्होंने धार्मिक संगठनों पर लगी रोक हटा दी तब तक जमात इसलामी के कई नेता वापस आ चुके थे उन्होंने 1989 में जमात इसलामी बांगलादेश की निग रखी जियाओर 1978 में अपनी पॉलिटिकल पार्टी भी बनाई उसका नाम रखा बांगलादेश नेशनलिस्ट पार्टी बी एनपी 1990 के दशक में जब लोगतांतरिक चुना हुए उसमें बी एनपी ने जमात के साथ गटबंदन किया दोनों ने 1991 से 1996 और 2001 से 2006 के बीच साथ में सरकार चलाई फिर आया 2009 का साल शेख हसीना की सरकार में पापसी हुई उन्होंने 1973 वाले वार क्राइम्स ट्रिबिनल एक्ट में सं जमात के नेताओं के खिलाफ वार क्राइम का मुकदमा चलाया गया कईयों को सजा भी हुई जमात वार क्राइम के आरोपों से इंकार करती रही है आज की दूसरी और अंतिम सुर्खी फ्रांस से है टेलग्राम के फाउंडर पावल दुरो की मुश्किलें बढ़ती जा रही नमबर तीन बच्चों की आपती जनक तस्वीरों को फैलाने में सनलिप्त था अपचारिक जांच का ये मतलब नहीं है कि दुरो दोशी है या उनके उपर मुकदमा चलेगा ही चलेगा ये जांच के दोरान मिलने वाले सबूतों और गवाहों पर निर्भर करेगा पावेल दुरो अभी कहां पर है उनको पुलिस की हिरासत से छोड़ दिया गया है लगवक 47 करोड रुपए के बॉंड पर हाला कि अभी वो फ्रांस में ही जुडिशल सुपरिजन में रहेंगे उन्हें हफते में दो बार पुलिस स्टेशन में हाजरी लगानी होगी इसके अलावा वो फ्रांस छोड़ कर नहीं जा सकते पावेल दुरो और टेलिग्राम की कहानी हमने अपने एक्स्प्लेइनर शो में विस्तार से बताएगा विडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा देश दुनिया के और भी जरूरी और दल्चस्प खबरों पर हमारी नजर बनी हुई है आज के दुनियादारी में बस इतना ही अपना ख्याल रखिएगा शुक्रिया शुक्रात्री